हेलो एरिवान मैं हूँ सारिम टैकरेंडम से इस वीडियो में आप आज जानेंगे कैसे पेटियम एप से आप अपना एलेक्रिसिटी बिल घर बैटे पे कर सकते हैं वीडियो बहुत इंफरमेटिव होने वाला है तो एंड तक बने रहीएगा चलिए वीडियो शुरू करते है सबसे पहले आपको पेटियम एप गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर से डाउनलोड करने पड़ेगी खाइस पेटियम आप दोनों OS यानि के Android और iOS में यूज कर सकते हैं प्रसीजर दोनों OS में सेम रहेगा एप ड्रॉर में जाकर पेटियम एप को लिए और आपको डिस्ट्रिक्ट और टाइप चूज करना है मेरा अर्बन कनेक्शन है तो मैं वह चूज कर लेता हूं और आप रूरल चूज कर सकते हैं अगर आपका रूरल कनेक्शन है यहां अपना अकाउंट नमबर देख सकते हैं जो अब लेटेस्ट प्रोवाइड किया जाता ह है अकाउंट आइडी इस स्पेस में डालेंगे और प्रोसीड बटन को प्रेस कर देंगे और आगे बढ़ जाएंगे यहां आपको अपनी सारी डिटेल्स मिल जाएंगी चैक कर सकते हैं जैसे के डिस्कॉम, डिस्ट्रिक्ट, एड्रेस, बिल नमबर और वगेरा अगर आप फास्ट फॉर्वर्ड पर क्लिक करें तो डारेक्ट पेटीम से पे कर सकते हैं कुछ ओफर्स भी आपको देखने को मिल सकती हैं जैसे लगी टुहंड्रीड, लगपती, एक्सेक्टर, एक्सेक्टर जो टाइम टाइम पर आती रहती हैं अब आगे बढ़ेंगे आप net banking, debit card, credit card किसी भी option से pay कर सकते हैं net banking देख लेते हैं किस अरहि कैसे काम करती है देखिए सारे banks आपको प्रोवायडिट किये गए है select from all all other banks में option को Ratice चूज करके अगर आपका आपना Bank नहीं है तो वह भी चूज किया जा सकता है यह आगर आपको इंशोरेंस चाहिए तो यहाँ पर टिक करके 1.99 में इंशोरेंस ले सकते हैं आगे बढ़ेंगे तो वराइटी आफ डिफरेंट कूपन्स आपको मिल सकते हैं कुछ पैसों में कुछ आपको फ्री भी मिल सकते हैं और कुछ पैसों में भी मिल जाएंगे कोई भी चूस कर सकते हैं जो आपको पसंद हो कूपन अब बिना कुछ चूस के हैं आगे बढ़ जाते हैं इस टेटोरियल के लिए मैं क्रेडिट कार्ट से पे करने वाला हूं तो क्रेडिट कार्ट की डिटेल आपको डालनी होगी प्रोवाइडिड स्पेस पर यह मैंने सिक्योर करने के लिए ब्लड कर दिया है ब्लैक आउट कर दिया है आपको भी अपना CVV number और जो भी अपनी details है हमेशा secure रखनी चाहिए, किसी से share नहीं करना चाहिए CVV मैं डाल चुका हूँ, आप पे securely करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे, यहाँ आप देख सकते हैं, एक और second layer of protection है OTP दिया गया है, registered mobile number पर इसको भी आपको हमेशा save रखना चाहिए आगे बढ़ते हैं, submit कर देते हैं Submit करते ही, आपकी processing शुरू हो जाती है, Paytm servers पे और आगे देखे payment हमारा confirm हो चुका है, confirmation SMS and email receive हो चुका है आगे मैं आपको दिखाऊंगा, जो मुझे mail पर मिलता है और app पर मिलता है confirmation messages यह मुझे Paytm app पर orders में जाकर मिलता है यहाँ पर order ID, transaction ID है और यह email notification मुझे mail मिल चुका है यह था वीडियो Payments with Paytm app वीडियो आपको पसंद आए तो like कीजे, share कीजे और subscribe जरूर कीजेगा क्योंकि Tech Random पर मैं इसी तरह की informative वीडियो अप्लोड करता रहता हूं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और अगली वीडियो तक के लिए गुड़ बाई है